Hello friends and I welcome you to my channel. तो आज हम लोग टाइप ऑफ इंटरव्यू पढ़ने वाले हैं। तो ये रिसर्च का आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक है एंड स्टैटिस्टिक में भी आपको पूछा जाता है नेट जेआरएफ में। सो टाइप ऑफ इंटरव्यू में तीन आपके मेन टाइप के इंटरव्यू होते हैं, structure interview, semi structure interview and unstructure interview. Structure interview में क्या होता है, आपने पहले से लिस्ट बना रखी है क्वेश्चन की कि आप पहले क्या क्वेश्चन पूछेंगे, नेम पूछेंगे, फिर आप उनकी एज पूछेंगे, देन एजुकेशन क्वालिफिकेशन पूछेंगे, फिर आप अब जॉब क्या कर रहे हैं। ये आपने एक, एक लिस्ट बना रखी कि मुझे पहले फर्स्ट नंबर पे ये क्वेश्चन पूछना है, सेकंड नंबर पे ये क्वेश्चन पूछना है, थर्ड नंबर पे ये क्वेश्चन पूछना है, फोर्थ नंबर पे ये क्वेश्चन मुझे पूछना है। तो मैंने क्वेश्चन भी रेडी कर रखे हैं कि मुझे क्या-क्या क्वेश्चन पूछने हैं और उनका ऑर्डर भी मैंने पहले से रेडी कर रखा है। So this is called your structure interview. Semi structure interview क्या होता है, स्ट्रक्चर इंटरव्यू और अनस्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू का कॉम्बिनेशन होता है। Semi-structured इंटरव्यू में कुछ क्वेश्चन होते हैं वो आप पहले से रेडी करके जाते हो और कुछ क्वेश्चन होते हैं जब आप इंटरव्यू ले रहे हो उस पर्सन का, जिस पर्सन का आप इंटरव्यू लेना चाहते हैं, मान लीजिए आप एक एक्ट्रेस का लेना चाहते हैं, तो आप वो जो कुछ आंसर बता रही है आप उसमें से ही क्वेश्चन बना के उनसे पूछ लेते हो कि अच्छा मैम ये इंसिडेंस हुआ तो आपने इसके बाद क्या किया। तो this is your part of semi structure interview, जहाँ पे आपके पास पहले से कोई क्वेश्चन भी रहते हैं एंड आप फिर खुद से कुछ क्वेश्चन बना भी लेते हैं। अनस्ट्रक्चर इंटरव्यू में क्या होता है कि आप कोई ऑर्डर नहीं प्रिपेयर, प्रिपेयर करके जाते हैं कि मुझे क्या क्वेश्चन पूछना है। आप जब उनसे मिलते हैं उस पर्सन से, मान लीजिए आप क्रिकेटर का इंटरव्यू ले रहे हैं तो फिर आपने उनसे कुछ बातचीत की, फिर उसी जो वो बात बता रहे हैं उसी में से कुछ क्वेश्चन निकाल लिया, फिर अपने मर्जी से कोई क्वेश्चन पूछ लिया, तो this is called your unstructured interview. Advantages क्या होते हैं इंटरव्यू का, आप बहुत सारी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हो उस पर्सन की फेशियल एक्सप्रेशन देखकर, या आप उससे बहुत सारे क्वेश्चन एट अ टाइम पूछ सकते हो। एक कहीं ना कहीं आप कनेक्ट बना लेते हो उस पर्सन के साथ जब आप फेस टू फेस उसका इंटरव्यू लेते हो। गुड रिस्पॉन्स, अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है, आपके पास अपॉर्चुनिटी होती है कि आप फीडबैक ले सके। लेकिन यहाँ पे डिसएडवांटेजेस भी हैं इंटरव्यू के। हाई कॉस्ट क्यों है यहाँ पे इंटरव्यू की, क्योंकि आपको ट्रैवल करके जाना पड़ता है। अगर मान लीजिए मैं एज अ रिसर्चर मुझे सौ लोगों का इंटरव्यू लेना है तो फिर मुझे उस पर्सन के पास जाना पड़ेगा, तो मेरा ट्रैवलिंग कॉस्ट बहुत ज़्यादा आ जाएगा, हाई कॉस्ट इसी वजह से आ जाएगी, और टाइम टेकिंग भी, क्योंकि मुझे ट्रैवलिंग का भी टाइम लग रहा है और मुझे वन पर्सन से दूसरे पर्सन से क्वेश्चन पूछने में भी, इंटरव्यू लेने में टाइम लगता है। वन आवर टू आवर इंटरव्यू लेने में लग रहा है, तो सौ लोगों का सोचिए आप टू आवर से डिवाइड कीजिए, अगर एक पर्सन का टू आवर लग रहा है तो कितने ज़्यादा ये टाइम टेकिंग होगा। और प्रेजेंस ऑफ अदर, अगर कोई अदर पर्सन वहाँ पे प्रेजेंट है जब मैं इंटरव्यू ले रही हूँ तो कहीं ना कहीं उसका रिस्पॉन्स बायस हो जाएगा कि यार वो तो बंदा मेरा इंटरव्यू सुन रहा है, तो जो इंटरव्यू दे रहा है उसका कहीं ना कहीं रिस्पॉन्स बायस हो जाएगा। या मैं इंटरव्यूअर हूँ, मैं इंटरव्यू से कुछ ना कुछ क्वेश्चन पूछ रही हूँ, तो कहीं ना कहीं मेरी प्रेजेंस भी उसको अफेक्ट कर सकती है, या उसकी प्रेजेंस भी कहीं मुझे क्वेश्चन पूछने में अफेक्ट कर सकती है। और यहाँ पे इंटरव्यूअर की ट्रेनिंग रिक्वायर्ड होती है कि आपको कैसे क्वेश्चन पूछना है। अगर कोई सिचुएशन, वो आंसर नहीं देना चाह रहा है पर्सन जिसका आप इंटरव्यू ले रहे हैं, तो उससे कैसे आंसर्स निकवा-, निकलवाने हैं, इस टाइप की इंटरव्यू और आप कैसे क्वेश्चन पूछे, किस स्ट्रक्चर में पूछे, ये सबका ट्रेनिंग भी रिक्वायर्ड होता है। सो आप ऐसे नहीं जा सकते हो, ट्रेनिंग रिक्वायर्ड है तो फिर यहाँ पे फिर से टाइम टेकिंग प्रोसेस हो जाता है, इसलिए डिसएडवांटेज में इसे डाला गया है। Hope you understand what is type of interview, structure interview, semi structure interview, unstructured interview, its advantages and as well as disadvantages. Hope you like the video, like, share and subscribe. Till then bye bye, have a nice day ahead.